So hello friends, Edupharmacy YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Pregclear oral solution के बारे में। तो चलिए वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। स्टार्ट करेंगे हम इस दवा के कंटेंट से। तो दोस्तों, इस दवा में ईच 25 ml पर जो पॉलीइथिलीन ग्लाइकोल 3350 यूएसपी है वहाँ 13.125 ग्राम पर है। दूसरा कंटेंट है सोडियम क्लोराइड जो कि 0.3507 ग्राम पर है। सोडियम बाइकार्बोनेट भी है जो कि 0.1785 ग्राम पर है। और लास्ट पोटेशियम क्लोराइड है जो कि 0.0466 ग्राम पर होता है। यह 200 ml के पैक पर आने वाली एक दवा है जो कॉस्ट करती है तीन सौ छत्तीस रुपये, थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ में आप चाहें तो इसे मेडिकल स्टोर या डिस्काउंट से ऑनलाइन से ले सकते हैं अगर डॉक्टर ने रिकमेंड किए हैं तो। इस दवा को जुवेंटस हेल्थ केयर द्वारा मार्केटेड किया जाता है। तो चलिए एक एक कर हम इस मेडिसिन की विशेषताएं जान लेते हैं। तो दोस्तों, Pregclear oral solution एक लैक्सेटिव दवा है। लैक्सेटिव का अर्थ होता है ऐसी दवा जिनके सेवन से मल त्याग करने में आसानी होती है। इस दवा के सेवन करने पर कॉन्स्टिपेशन, जिसे हम कब्ज कहते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा राहत मिल जाती है, जिसके वजह से होता क्या है, मल त्यागने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। साथ ही कब्ज होने पर आंत में मल सूख जाता है। ऐसी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस दवा का डॉक्टर द्वारा उपयोग किया जाता है। अनियमित मल हो तो उसमें भी इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाता है। इस दवा के सेवन करने पर जो हमारा मल है काफ़ी आसानी से शरीर से बाहर हो जाता है। अब बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट इस दवा के डोज के बारे में। तो दोस्तों, अडल्ट के लिए नॉर्मली इसे जो है 100 ml वाटर में इसका उपयोग करना होता है। 25 ml आप इस ओरल सॉल्यूशन को ले लीजिएगा और 100 ml आपको वाटर लेना है, उसमें आपको मिक्स करके इस दवा को सेवन करना होता है। ऐसा आप दिन में नॉर्मली एक बार कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर चाहें तो अपने हिसाब से डोज को एडजस्ट भी कर सकते हैं। 2 से 6 साल के लिए डॉक्टर इसे 50 ml वाटर में 12.5 ml इस ओरल सॉल्यूशन को मिलाकर लेने की सलाह दे सकते हैं। इसे भी दिन में एक बार लिया जाता है। और जो 7 से 11 साल के बच्चे हैं उन्हें 25 ml oral solution के साथ 100 ml वाटर को मिलाना होता है और इसे भी एक बार ही दिन में सेवन करना होता है। काफ़ी सारे हमारे फ्रेंड्स यहाँ भी पूछते हैं कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट हैं या नहीं। तो देखिए दोस्तों, नॉर्मली इस दवा के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन इसका ओवरडोज करने पर या कुछ सिचुएशन में पेट दर्द, उल्टी या अपच जैसी समस्या हो सकती है। अगर आप कॉन्स्टिपेशन की समस्या से जल्द राहत पाना चाहते हैं तो आप अपने डाइट में फाइबर का सेवन ज़्यादा करें, साथ ही पानी आपको ज़्यादा पीना है। अगर आप टहलते या दौड़ते नहीं हैं तो आप रोज़ मॉर्निंग में टहलें भी और दौड़ने का प्रयास भी करें। और दोस्तों, हेल्दी लाइफ स्टाइल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आपको कॉन्स्टिपेशन में जल्द से जल्द राहत मिल सके। होप आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस दवा से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना है तो कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। इसी तरह रोजाना दवाइयों से जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप अपने YouTube channel Edupharmacy को Subscribe करके अपना प्यार और सपोर्ट दे सकते हैं। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।